नमस्कार किसान दोस्तों, Farming Area पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों आज आपको इस वीडियो में power tiller देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि तीन चार दिन से लगातार बारिश हो रहा है, तो इसी वजह से सारा का सारा काम धंधा अभी बंद है। तो इसी वजह से मैंने सोचा कि चलो अपना धान ही दिखा देते हैं। आ, मैंने कौन सा धान लगाया है इस साल और ये कैसा इसका प्रोडक्शन निकलेगा, आ, इस सारे डिटेल में हम बात करेंगे। वो क्या है कि power tiller का काम अभी बंद है, आ, काम चालू हो जाएगा जैसे ही बारिश आ, रुक जाती है। बारिश रुकने के बाद दो तीन दिन धूप के बाद अपन लोग काम शुरू कर लेंगे वो फूल गोभी और टमाटर का खेत तैयार करने के लिए। तो वीडियो में बने रहिए, धान के बारे में हम बात करेंगे। और आखिर में आप ये ज़रूर बताना कि ये वीडियो आपको कैसा लगा और ये आपको हेल्पफुल हुआ कि नहीं। तो दोस्तों मैं बता देना चाहता हूँ कि ये जो धान है ये टाटा का धान है। टाटा का DR 8336 का धान इस साल हमने लगाया है। वो पिछले साल हमने लगाया था वी एन आर का, वो वी एन आर का भी अच्छा है। और क्या है कि अपन लोग इस सारे खेत में वो अपना विंटर से समर तक वेजिटेबल का ही Farming करते हैं, तो इस वजह से खाद और जो आपका केमिकल फर्टिलाइज़र ज़्यादा डलता है, तो इसी वजह से दूसरा कोई धान इस ज़मीन पे टिकेगा नहीं, तो इस वजह से हम हाइब्रिड धान ही चूज़ करते हैं। और पहले साल अपन ने दस बारह साल पहले आर का धान से शुरू किया था हाइब्रिड धान का Farming. वो आर का भी काफ़ी अच्छा प्रोडक्शन है, लेकिन अपन लोग आर अभी नहीं करते हैं। वो वी एन आर का डाले थे और वी एन आर का कुछ साल हमने किया, फिर इस साल हमने टाटा का प्रोडक्ट लेके देखा है कि टाटा कैसा क्या है। टाटा तो अपना लोहे में बहुत ही मजबूत है ना, तो इसी वजह से हमने सोचा कि धान में कैसा क्या रहेगा, ट्राई करके देखते हैं। तो दोस्तों ये रहा टाटा का DR 8336, इसको हमने नर्सरी डाला था जून एक को। और अभी जो वीडियो शूट हो रहा है ये है अपना सितंबर, सितंबर का छब्बीस, आज सितंबर छब्बीस तारीख है। और देख सकते हैं इतने दिनों में धान अभी निकल के आया है। और अभी मैं दिखा रहा हूँ, दिखाऊंगा कि धान, ये जो धान का जो डेवलपमेंट है वो कैसा क्या हुआ है। दोस्तों इस धान को जो हमने रोपाई किया था, रोपा था, वो सिर्फ एक एक पीस ही रोपा था, एक एक पौधा रोपा था। ये देखिए इसका डिस्टेंस भी इतना रखा था हमने। और इसका जो डेवलपमेंट देखिए कितने सारे यहाँ से जो उसके शाखाएं निकले हुए हैं, आप देख सकते हैं। इसे आप अपने भाषा में क्या बोलते हैं आप कमेंट में बताइएगा। ये देखिए कितने सारे निकले हैं, सारे के सारे बहुत ही मजबूत हैं। लेकिन इस धान का मुझे एक बात बहुत पसंद आया कि इसमें इस साल रोग, अपना डिजीज़ वगैरह कुछ इतना आया नहीं, डिजीज़ कुछ भी देखने को नहीं मिला था। अगर अदरवाइज़ पिछले साल में हमें बहुत सारे डिजीज़ देखने को मिले थे, वो पत्ते में कुछ लग गए थे और धान में भी कुछ दिक्कत था, लेकिन इस साल इतना कुछ है नहीं, तो ये मुझे अच्छा लगा। दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया कि इस धान में इस साल हमें कुछ कोई अपना डिजीज़ या फिर कोई कीड़े मकोड़े देखने को तो नहीं मिला, लेकिन हाँ इस साल चूहों ने आतंक मचा रखा है। चूहों वो क्या है कि ये धान अपना पहले ही निकल गया, किसी का निकला हुआ नहीं है, तो इस वजह से चूहों ने बहुत ही ज़्यादा अटक किया है। चूहों का प्रकोप बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया है। और आपके यहाँ कैसा क्या है चूहों का, तो वो बताइएगा। और चूहों के साथ साथ यहाँ पे मैं आपको दिखाऊंगा कि अभी क्या है कि किसी के भी खेत में धान अभी निकला नहीं है, तो हमारा ही खेत में धान निकला हुआ है, तो इसी वजह से चिड़िया भी आके बहुत ही ज़्यादा धान को अपना डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा गिरा दे रहे हैं। धान तो अभी बना हुआ नहीं है, अभी चावल तो हुआ नहीं, फिर भी चिड़िया आके आप देखेंगे कि किस तरह उन्होंने धान को बर्बाद करते जा रहे हैं। तो या क्या चिड़िया आने का एक ही वजह क्या है कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक पौधा पेड़ है, इस पेड़ में आके बैठते हैं। और दूसरा एक वजह है, यहाँ पे देखिए ये अपना परवल का प्लॉट है, यहाँ हमने परवल लगाया हुआ है। और ये परवल कैसा है आप बताइएगा। हमारे यहाँ तो ऐसे ही करते हैं, वो क्या है कि हमारे इधर नेट वगैरह इतना ज़्यादा डालते नहीं हैं। कोशिश करेंगे हम अगले साल से ही नेट वगैरह का ट्राई करके देखेंगे क्या कैसा क्या होता है। अपना तुषार भाई तुषार भाई बहुत ही अच्छा परवल का Farming करते हैं और देखते हैं क्या है कि तुषार भाई अगर आप ये वीडियो आपने देखा है तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा हमारा परवल कैसा है। तो देखिए यहाँ पे मैं दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे देखिए ये चिड़िया, ये चिड़िया का कारनामा देखिए, ये चिड़िया, ये जो धान है आप देखिए कितना सारा धान को गिरा दिए हैं। यहाँ ज़मीन पे देखिए, यहाँ पे देखिए सिर्फ धान ही धान, धान ही धान। अगर चिड़िया इस तरह से नष्ट करेंगे तो कैसा क्या रहेगा आप बताइए। तो दोस्तों आप बताइए आपने इस साल कौन सा धान लगाया है और इसका जो प्रोडक्शन कैसा आपको इस साल निकल के आया है, और हमारे धान जो टाटा का डी आर तिरासी छत्तीस आपको कैसा लगा, ये आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो उस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ठीक है। और ऐसे ही बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ हमारे चैनल पे आते रहते हैं। और हम सोच रहे हैं कि अगले साल यानी कि 2025 में हम फिर से वी एन आर का ही डालेंगे। अगर पर्सनली मैं अपना ओपिनियन दूं तो मुझे ये धान इतना अच्छा लगा नहीं, पता नहीं क्यों। देखने में तो सही है, इसका जो शीश है काफ़ी लंबा लंबा शीश निकला हुआ है, ये तो अच्छा है, लेकिन देखने में थोड़ा सा आ, थोड़ा सा अट्रैक्टिव नहीं लग रहा है। और अगर बी एन आर का धान हम बात करें ना, बहुत ही अट्रैक्टिव धान है और काफ़ी वजनदार धान है जो बी एन आर का। तो <clears throat> इसमें सिर्फ एक ही दिक्कत है, चूहों का। चूहों ने बहुत ही ज़्यादा हमला किया हुआ है। लेकिन बी एन आर में क्या थे, बी एन आर में पिछले साल डिजीज़ कुछ देखने को मिले थे, उसके पत्तों में और जड़ों में वो जो गलन जैसा कुछ बीमारी लग गया था, वो तो ठीक हो गया है, एक, एक स्प्रे के बाद भी वो ठीक हो गया था। लेकिन टाटा का एक ही बात मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया कि इसमें इस साल कोई भी डिजीज़ देखने को नहीं मिला। और देखते हैं, अभी तो धान निकल रहा है, इसके बाद भी बहुत सारे डिजीज़ आने का ख़तरा रहेगा। और एक अपने जो लैंग्वेज में बोलते हैं ना सोसोक, वो लग जाता है। वो लगता है कब धान जब राइप होने को लगता है उसी वक्त लग जाता है, वो काफ़ी डेंजर है। देखते हैं उसको क्या करेंगे अगर लग जाता है। अपने पास तो प्रिवेंटिव मेजर है, फिर भी देखेंगे, अगर लगता है तो अप्लाई करेंगे, अदरवाइज़ बढ़िया रहेगा। तो किसान भाइयों, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगले वीडियो में हम आपको दिखाएंगे जो हम नर्सरी डाले हैं ना फूल गोभी का, फूल गोभी का और पत्ता गोभी भी करने वाले हैं। पत्ता गोभी के साथ साथ टमाटर भी 20 ग्राम टमाटर अपन लोग नर्सरी डालेंगे। और वो एक दूसरा जगह है हमारा, वहाँ पे हम वो वेजिटेबल करेंगे विंटर के लिए। अर्ली करने का कोशिश करेंगे, देखते हैं बारिश का क्या है। वो जो बारिश है, वो गणेश पूजा के बाद जो बारिश हमारे इधर शुरू हुआ था, वो काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक वाला बारिश था, बहुत ही ज़्यादा डैमेज कर गया हमारे यहाँ के जो किसान जो कि वेजिटेबल Farming करते थे, उनका बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो गया। लेकिन हम वो इतना ज़्यादा पहले ही हमने नर्सरी नहीं डाला था, वरना हमारा भी ऐसा नुकसान हो जाता। तो देखते हैं बारिश रुकने के बाद, आ, जो मौसम विभाग से सूचना मिला था एक दो दिन बाद बारिश क्लियर हो जाएगा, उसके बाद हम डालेंगे नर्सरी वगैरह डालेंगे और देखेंगे आगे क्या होता है। फिर अपन इस साल सोच रहे हैं कि धान की कटाई के बाद यहाँ पे मूंगफली डालेंगे। और आपके यहाँ धान कटने के बाद क्या डालते हैं वो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में अपने power tiller के साथ, ठीक है। तो बने रहें हमारे चैनल पर, नए नए बहुत ही सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको देखने को मिलेंगे। तो मिलते हैं नए वीडियो में।